आपके लिए एक बहुत ही अच्छी खबर है। अगर आप मोबाइल यूजर हैं तो ये जानकारी आपके लिए बेहद फायदेमंद है, क्योंकि अब 28 दिन के बजाय 30 दिन का रिचार्ज प्लान आपको करना होगा। अब तक आपको 30 दिनों के बजाय 28 दिन या फिर 24 दिनों का रिचार्ज प्लान आपको दिया जाता था, लेकिन अब TRAI मतलब भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण, अगर इसे अंग्रेजी में समझें तो टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने सभी दूरसंचार कंपनियों को सख्त निर्देश दिए हैं। तो क्या है ये पूरा मामला और कैसे होगा आपको लाभ, आइए जानते हैं इस video में। TRAI ने 28 जनवरी को सभी टेलीकॉम कंपनियों को मोबाइल रिचार्ज की वैलिडिटी 28 दिन के बजाय 30 दिन देने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही टेलीकॉम कंपनी को अपने प्लान में अब एक स्पेशल वाउचर, एक कॉम्बो वाउचर पूरे महीने की वैलिडिटी के साथ रखना होगा। बता दें कि टेलीकॉम कंपनियों के मौजूदा प्लान में 28 दिन की वैलिडिटी होती है, जिसकी वजह से कस्टमर को एक साल में 13 बार मंथली रिचार्ज कराना होता है। मतलब एक साल में 12 महीने होते हैं और उस हिसाब से 12 बार अगर आप मंथली रिचार्ज करते हैं तो 12 बार रिचार्ज कराना होगा, लेकिन कंपनी के हिसाब से आपको 13 बार मंथली रिचार्ज कराना होता था। लेकिन TRAI ने अब फैसला बदल दिया है। TRAI ने नया निर्देश जारी किया है। TRAI के इस फैसले के बाद माना जा रहा है कि ग्राहकों की ओर से एक साल में कराए गए रिचार्ज की संख्या में कमी आएगी। ऐसा होने से ग्राहकों को एक महीने के एक्स्ट्रा रिचार्ज के पैसे भी बचेंगे। अगर ऐसा होता है तो यह यूजर्स के लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले काफी समय से यूजर्स इस बात को लेकर शिकायत कर रहे थे कि टेलीकॉम कंपनियां उन्हें 30 दिन नहीं बल्कि 28 दिन की वैधता देती है। ग्राहकों की माने तो हर माह दो दिन की कटौती कर टेलीकॉम कंपनियां एक साल में तकरीबन 28 से 29 दिन की बचत करती है। ऐसे में टेलीकॉम कंपनियों को हर साल 12 की जगह 13 रिचार्ज कराने होते हैं। वहीं अगर कोई तीन महीने का रिचार्ज कराता है तो उसे 90 दिनों की वैधता मिलने के बजाय चौरासी दिन की ही वैधता मिलती है। वहीं दो महीने के रिचार्ज कराने वालों को 60 दिनों की जगह चौवन या फिर छप्पन दिनों की वैधता मिलती है। अब हाल ही में TRAI ने अपने एक रिपोर्ट में कहा है कि पिछले साल नवंबर 2021 के अंत तक मोबाइल कस्टमर की संख्या बढ़कर 119 करोड़ हो गई है। इस दौरान रिलायंस जियो और एयरटेल के कस्टमर की संख्या में काफी बढ़ोतरी देखी गई है। पिछले साल अक्टूबर में रिलायंस जियो ने सत्रह लाख छह हजार कस्टमर जुड़े हैं। इसके बाद उसके कुल कस्टमर की संख्या बयालीस करोड़ पैंसठ लाख के करीब रही। तो वहीं एयरटेल के कस्टमर में चार लाख नवासी हजार की कमी देखी गई, जिसके बाद कुल कस्टमर की संख्या पैंतीस लाख उनचालीस हजार तक पहुंची। जबकि वोडाफोन आइडिया, जो कि अब वीआई में बदल चुकी है, कि कस्टमर नौ लाख चौंसठ हजार कस्टमर की कमी के बाद उसकी कुल संख्या 26 करोड़ 90 लाख हो गई है। सरकारी दूरसंचार कंपनियां बीएसएनएल और एमटीएनएल भी नवंबर में ग्राहकों को हासिल करने में विफल रही। बीएसएनएल ने दो करोड़ चालीस लाख बासठ मोबाइल ग्राहकों को खो दिया, जबकि एमटीएनएल ने 4318 कनेक्शन को खो दिए। TRAI ने जो निर्देश जारी किए हैं उसके अनुसार जो प्लान होगा वो उसी तारीख को दोबारा रिचार्ज हो सकेगा और सुनिश्चित किया जा सकेगा, जिससे लोगों को परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। TRAI को इसको लेकर लगातार शिकायतों का सामना करना पड़ रहा था, जिस वजह से TRAI ने यह फैसला लिया है। यह जानकारी बेहद ही ग्राहकों के लिए खुशखबरी भरी है।